प्राइम टीवी में में रेफर करना होगा जो की मरीज होम आईसोलेशन में रह रहे हैं उनका इलाज कर रहे हैं उन्हें होमियोपैथिक चिकितसक देख सकते हैं मरीजों को कोरोना के प्रोटोकॉल का पूरी तरीके से पालन करना होगा दिशान नर्देशों के अनुसार लक्षण विहिन कोरोना पॉजिटिव मरीजों को होमियोपैथिक डॉक्टरों को आरसेनिकम एल्बम 30C की चार गोली दिन में दो बार साथ दिन तक देना होगा। इसी प्रकार हलके लक्षणवाले मरीजों को भी बेला डोना समेत मानक के अनुरूप कई दवाईयां हैं होमियोपैथ च्विकित्सक दे सकते हैं। होमियोपैथिक के डॉक्टर हैं वो और क्या कुछ अपना योगदान दे सकते हैं। होमियोपैथिक में और कौन सी ऐसी दवाईयां हैं जिनका उपयोग किया जा सकता है इस कोरोना की जंग में जो शुरुवाती लक्षन वाले मरीज हैं वो किस तरह से कोरोना की चपेट से बच सकते हैं आरसेनिकम एलबं 30C ये एक दवा है जिसकी गोली देने की बात की ज़ा रही है एक हफते तक लगातार दिन में दो बार चार गोलियां तो ऐसे में इसके लावा कौन कौन सी दवाईयां हैं उनका भी आज जो हम जाने की कोशिश करेंगा हमारे साथ जो डॉक्टर्स जुड़ेंगे उनकी मदद से और साथी होमियोपैथिक को जो ये इजाज़त दी गई है आईश विभा की तरफ से उसके बाद कितना बदलाओ जमीनी स्थर पर देखने को मिलेगा इलाज में देखने को मिलेगा क्योंकि अभी कुछ दिन पहले हमने देखा कि आयरोवेथ वर्सेज ऐलोपैथ की लड़ाई भी हो रही थी कि हम आप से जादा बहतर हैं लेकिन इसमें अब जो है होमियोपैथ कितना योगदान अपना दे पाएगा इस पर भी जो है आज हम चर्चा करेंगे तो जो पॉजिटिव मरीज हैं होमियोपैथिक उनको कैसे इलाज देगा और किस तरह से क्या वो घर पर रहकर भी ये अपना इलाज करवा पाएंगे या फिर कोई विशेश्य सुविधा एलोपैथिक के डॉक्टर उनको उपलब्द कराएंगे जिसकी मदद से वो कोरोना की जो जंग है उसको जीत पाएंगे तो ऐसे तमाम सवाल है फिलाल के लिए जो आईश मुख्याला है उन्होंने होमेपैथिक चिकित्सकों को भी कोरोना के जो मरीज हैं उनको देखने की अनुमती दे दी है और इसके बड़े चेंजिस के बड़े बड़लाओ की तरफ हम आगे क्या बढ़ गए हैं चिकित्सकों को जो लक्षण विहीन लोग हैं या फिर शुरुवाती लक्षण उनके अंदर हैं ऐसे जो मरीज देखने में आ रहा हैं जो फील कर रहा है कि हाँ उन्हें कोरोना शायद हो सकता है तो उन मरीजों को वो देख सकते हैं और ऐसे में जो मरीज हैं वो होम्योपेतिक कर सकते हैं उससे पर चर्चा के लिए हमारे साथ । यहीं कोशिष है कि होम्योपेतिक को जो इजाज़त दी गई है अई के बारे में कहना चाहूंगा जो हमारे होमियोपैथिक के जन दाता डॉक्टर हैनी मैंसर हैं उन्होंने जो है एलोपैथिक की 30 साल तक प्रटिस किया और एलोपैथिक के कुछ ऐसे साइड डिफेक्ट्स देखे कि वह होते हैं जो हमारे सरीर में बाद में दिखाई पड़ते ह हैं जैसे आज आप देखते हैं कि इस्ट्राइड खाने के बाद में करोना के बाद में या बहुत सी चीजों सूगर के बाद में बहुत से फंगल ये सारे चीज़ें दिख रही हैं वैसे ही डॉक्टर हैनी मैं ने जब 30 साल प्रटिस किया और अनुपैण अनुभभों को द उनको देखते हुए उन्होंने होमियोपैथिक का अविश्कार किया, होमियो मिंज सेम, मतलब समान से समान की ओर एक ऐसी मतलब चाकू से जैसे किसी जीज़ को हम काटने हैं, जैसे बिस को बिस मारने के लिए यूज़ किया जाता है, तो मतलब वैसे ही होमारी होमियोपैथिक जो है समान से समान के और काम करती है और ये हमारी बिस्कली बॉडी की जो immunity होती है उसको boost up करने के लिए मतलब जैसे एक हमारी बॉडी होती है बॉडी में जो है एक आत्मा होती है तो जो आत्मा होती है वो सरीर का जो बहुत ही वाइटल पार्ट होती है तो वैसे ही हमारी बॉड़ी में उस वाइटल एनरजी को जो है डबलब करने के लिए होमियोपैथिक दमाई ली जाती है और ये होमियोपैथिक दमाई हमारी बॉड़ी में बहुत अच्छा रिस्पॉंस करती है और हमारी ब हो गए हैं कोरोना के मदे नज़र अब आईश विभाग इजाज़त दे रहा है कि जो शुरुवाती लक्षण वाले कोरोना के मरीज हैं होमियोपेथिक डॉक्टर उनको दे सकते हैं आरसेनिक हम अलबाम 30C का जिक्र किया जा रहा है कितना महत्पूर्ण हो जाता है अब होमियोपेथिक के लिए कि वो कम से कम ये इजाज़त मिली है तो वो कुछ ऐसा करके दिखाए जिससे कोरोना की जंग हम जल्दी जीत है आरसेनिक जो है जैसे धातु होती है तो उससे यह बनी हुई क्योंकि हमारे होमियोपेथिक में कुछ दमाएं जो है वह वेजिटेबल से बनाई गई है कुछ दमाएं जो है एनिमल से बनाई गई है कुछ दमाएं जो है वह मिरल से बनाई गई है तो उसमें से जो आरसेन उसमें पावर बाडु को मैंटेन करने की पावर बनाने की टाकत होती है वो अमारी Özın में ऐसे एंटी सकوا लड़ने की सक्ति रेती है उसद्वी जो है उसको गो are जो इसको प्रिकॉस्ट के तौर पर भी ले सकते हैं पहले से असको जो है 55 लिए जाए आदा कप पानी में तो इससे जो है काफी हद तक जो है अगर उस बोडी में इम्मिनिटी जो है थोड़ी कम है तो उसको और वैटल्टी बढ़ा देती है अच्छा यह जो कोरोना से लड़ाई है ऐसे में हम देख रहा है जो वैक्सीन आ रही है वो भी पू करती है कि हमारे पाषिक जो बाहर से हमारे अंदर आएर है उसे लड़ने की पावर जो है हमारी बॉड़ी में कितनी है इस पर डिपेंड करती है हम कौन सी मेडिसीन ले रहे हैं क्या कर रहे हैं बहुत से लोग योगा ही करते हैं लेकिन उनकी बॉड़ी की इम्मिनुटी काफी ज्यादा स्ट्रॉंग रहती इस वज़े से उन पर कोई भी फॉरेंड पार्टिकल नहीं अटेक करता है तो यह वहां होमियोपाइथिंग में क्या है आपके अंदर जो मेडिसीन दी आती है उस मेडिसीन से स्वता आपके अंदर ऐसी एनरजी बन जाए कि वह घाओ को सुखा दे तो वैसे ही जो हमारी बॉड़ी की यह आरसेनी काल भी बात करें या और जो मेडिसीन से बलाडोना है यह सब यह वह उसको किल कर देता है जो बॉड़ी का पार्टिकल्स नहीं होते हैं जेस है आपने जिकर किया कि अगर कोई चोट लग जाती है तो जो होमियोपैतिक में दवाइद दी जाती है या फिर मैं अलॉपैत का पहले जिकर करूँगा एलोपैत में जो दवाईद जाती है वो ज वो किस तरह से काम करता इस घाव के लिए अगर मैं बात करो देखें होमियों पैथिक हमारी बॉडी में इम्मिनुटी पे मेन चीज ठिकता है वहां पे यह हमारी बॉडी की इंकिभीटी को एक्टिव कर देता है उस सेफक we shall एक्टिव होता है जो हमारे उसको फॉकौर तो जब हम उस एनरजी को लेते हैं तो उस डायरेक्शन में उसका वर्क होने लगता है और वह उस घाओ पे जो है एक तरह से कह सकते हो जो बॉड़ी के सेल्स होती है वह एक्टिवेट हो जाती है उस तरह का वर्क करने के लिए अब यह का जा रहा है को रोना के जो वेरियंट सा रहे हैं वो हमारे अंदर पहुंच जाते हैं और हमको नुकसान पहुंचाते हैं सिर्फ इम्यूनिटी ही ऐसी चीज है जिसको हम बूस्ट अब करके इस कोरोना से दूर रह सकते हैं या फिर कोई और चीज भी है जिस पर हम काम करें तो यह कोरोना से दूर रह सकते हैं दे करते हैं और एक दिन का वर्क नहीं होती है कि कि इसके लिए हम रोजाना सुबह उठना योगा प्रणायाम और डिफरेंट डाइप के इम््मुनिट्साइप कि इम््मुनिट्साइप करना है तभी हम जो है को ऊई मारिया है जिन से हम बच सकते हैं पता कैसे चलेगा कि हमारी immunity कितनी है कैसे हम उसको boost up करेंगे क्योंकि कहा जाता है फल खाई ये fruit खाई एक गरीब आदमी तो यह सब effort नहीं कर सकता अपनी सामाने जिन्दगी में तो ऐसे में वो कैसे boost up होगा और पता कैसे चलेगा कि हमारी immunity कितनी है देखे immunity जो है वो बिसकली जो है हम जो सुबह उठते हैं उठने के बाद में ऐसा नहीं जरूरी है कि हम जो अगर अगर आप रोटी खाएंगे और भी बहुत सी चीजे हैं जो वुलब्ध हैं उनको अगर हम खा रहे हैं तो उसके द्वारा भी body की immunity को maintain किया जा सकता है उसम अगर आप ज्यादा कर रहे हैं और अपने आपको जो है रोजाना दोड़ना बोडी में जो है exercise करना यह सारी चीजे करते हैं योग करते हैं तो उसके द्वारा काफी हद तक जो है हमारी body की immunity जो है strong रहती है और आप कुछ भी अगर खाते हैं ठीक है वो भी लोग जो है atmosphere में रहते हैं वह strong atmosphere में उसे लड़ते हैं और उनके body का जो environment होता है उसके अगेस जो है adjustment होता चला जाता है और इनको जो है जब AC से बाहर निकलते हैं तो वह atmosphere अलग बिल्कुर फील होता है तो ऐसा नहीं है आप जो भी खाते हैं उससे जो है आपकी body को immunity को strong किया जा सकता ह है चीक है डॉक्टर सौमित एक बार फिर से मारे साथ जुड़ गया है बहुत बहुत स्वागत है डॉक्टर सौमित एक तो आज विवाग ने होमेपैथिक को चिकित्सा की अजाज़त दे दी है जो शुरुवाती दौर में जो लोग है कोरोना के उनका इलाज कर सकते हैं त किस तरह से कर पाएगी देखें बहुत बहुत धन्यवाद आपका दूसरा सरकार ने बहुत बड़ा अच्छा इस्टेप लिया है कि होंपैथी विदा को भी कोरोना के टीटमेंट में उतारा है और मैं समझना हो कि सरकार ने किया तो लेकिन इसको लेट किया अगर हम सुरू दूसरा क्या है कि सरकार जो लेके आई है हम लोगों को दो चीजें एक तो एस्म्टूमेटिक केस को ठीक करना है तो मैंट केसे में जिसमें आपसिजंट्री पोगरा नहीं हो रहा है आपको सिम्प्ल फीवर है माल्स फीवर है फीवर खांसी है तो ऐसे कैसे को होघो में प्रोटॉपाइब सरकार ने कहा है कि आप लोग इसको होघडे ऊफरी कर ठीक करें अब मैं यहीं पर कहूँगा की होघडिक का बहुत अच्छा रूज है इबर अगर हम सुरूआत में होघडory मेडिसिन को प्रोटोकॉल से मैं यही दरफास करूंगा कि सुरू में ही होपैथिक प्रोटोकॉल जैसे आपका IT-PCR पॉजिटिव आता है उसके साथ एक अलोपैथिक दवाओं का प्रोटोकॉल हर मरीजों को पहुचाया जा रहा गरगर अगर सरकार उस स्टेज पर होपैथिक का प्रोट कि मैंने देखा है कि माईल किसके अलामा भी क्या कोई रिसर्च होमेपेथिक की तरफ से की गई है कुछ लोगों पर या फिर कोई जानकारी जुटाई गई इस बावत कि अलग अलग जगहों पर रिसर्च हुए हैं जैसे हमारे आगरा में डॉक्टर पारिक हैं डॉक्टर अगर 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 दौशाओं को अगर अगर दौशाओं को अगर दिया जाए तो हम मौडरेट से सीवियर केसिज में भी अच्छा रिजल्ट दे सकते हैं अच्छा चीक है डॉक्टर अदर्श यहीं चीज मैं जानना चाहरा हूं कि होमेटिक अपने आप में एक जो विधा है वो कितनी पारंगत है इस कोरोना से लड़ने के लिए और अभी तक कितनी में कि बहुत से केसिज में देखने को मिलते हैं जो एलोपैथिक से निरास होके आते हैं हतास होके आते हैं जब उनको लगता है जैसे हमारे हां इस्टोन जो होती है वो बिना ऑपरेशन के निकलती है और हम लोग इस्टोन को लोग डॉक्टरों के पास जाते हैं कहते हैं अ और ट्रेट करने के बाद उसको इलाज करना चालू करता है और उसमे पॉजिट्टिव रिजर्ट भी देता है मतलब अगर एक विक्त जो हे हुम्युपैथ बिना उसके 5,000 रुपए मतलब एक विक्त की जो है 500 रुपए एलोपैथ की फीस है उसके फीस के बाद में साड़े चार हजार की जाचे मतलब एक आदमी का पांच हजार खतम होने के बाद लेकिन यहीं पर जो है एक होमियोपैत अपने अनुभे और तजरुबे के दोरा उसकी पत्थरी निकाल देता है तो इस से ज़्यादा होमियोपैतिक में और एक्जांपल देने की क्या जरूरत है वो ठीक है आपने सही बताया होमियोपैतिक के तवाम जो है इलाज है ऐसे और मैंने खुद अपने उपर भी जो है दवाईयां कई एक्सपेरिमेंट की है कि अपने करोना का का घुरूरा अब जाकर आईश्विभाग को भी लाना चाहिए हम देख रहें हां यहां होमियोपैतिक होमियोपैतिक की तरफ से अभी तक कहां दावा किया हो कि हम कोरोना का इलाज करेंगे लोगों का भरोसा बढ़ता तोड़ा हमारे यहां होमियोपैथिक जो डॉक्टर हैं बहुत ही संतोसी डॉक्टर कह सकते हो बहुत ही सटिस्फाइड लोग होते हैं वो किसी भी अभी यह हुआ था कि एलोपैथिक प्रेटिस करने की इजाज़त होमोपैथिक को दी जाएगी लेकिन उसमें अगर आयरुवेदिक थे हैं उनको आके साकार करूंगा और मैंने यह देखा है कि होमियोपैथिक तो एक बहुत बड़ी बात है लेकिन अगर डॉक्टर हैनी मैं सर का नाम भी जो लेके अगर कोई मेडिसिन दे दी जाए होमियोपैथ में तो मैंने उसके रिस्पॉंस इतने पॉजिटिव देखे है जिन रिस्पॉंसों को मतलब आप जो है बहुत ही आश्यर जनक बानेंगे कि ऐसा भी होमियोपैथिक में होता है मतलब मैंने यह तक देखा है कि होमियोपैथिक में अगर कोई दवा आपके सिम्टम्स पे सेट रही है और उसकी किवल एक परची लिखके आपकी जेम में डा से प्ख्ता जानकारी है या फिर कहिए कि इतना पुक्ता दावा है तो फिर पीछे क्यों होमियोपैथिक अभी तक कि रलाच करने के लिए इसकंदर सामने क्यों नहीं आई क्यों नहीं लोगों को मदद पहुंचाई गई अभी तक और सरकार को क्या आपकी तरफ से कोई कर रही होती तो शायद इतनी मौत होती भी न तो फिर इतनी देरी क्यों इसकी को दिया जाए इनको ट्रीटमेंट देने करने के लिए ने नहीं दे गई तो सरकार से बराबर मांग होती रही है दूसरी चीज आप देखेंगे कि होंपैथिक मेडिसेंज जो होती है इसको काफी देर से लाया गया तो और दूसरा चीज कोई कोर्स है जो होमियोपैथी है इसका क्या कोई कोर्स अभी तक तैयार किया गया है कि हम जो भी कोरोना के मरीज है शुरुवाती दोर में वो ये कोर्स कर लें तो बिलकुत पूरी तरीके से ठीक हो सकते हैं कोर्स है जिसको मन्जूरी दी गई हो आपकी तरफ से माना गया हो कि हाँ जैसे कि एलोपैत में हम देख रहे हैं कि बुकार आ गया तो आप ये दवाई खा लेजे और आपको कोई दिक्कत हो रही तो ये गोली खा लेजे आपकी आर्सेनिक एलबं जो की एजब डिवेंटी जो की इम्यून सिस्टम को इंक्रीज करती है अगर इसको शुरुवाती स्टेज में इसको तीन दिन लेना था अगर इसको लिया जाए तो आपकी इम्यून सिस्टम इतना स्ट्रॉंग हो जाएगा कि कोबिड के लच्छन अ उसमें ऐसे में होपेति का एक सिध्धान्थ है कि हम कई सारे मरीजों पर उनके सिंटम्स लेते हैं उनके लच्छन नोट करते हैं उनके साइन देखते हैं उसके बाद मैडिसिन सेलेक्ट करते हैं कि किस मैडिसिन का एफेक्ट है लेकिन जैसा कि मैंने देखा है कि कुछ एक पांचे मेडिसिंस दवाईयां हैं जैसे उसमें आपका इंटिम डार्ट है कारबो पेज एक दवा का नाम है बीच में आपने सुना होगा इस पूर उस फर्मा काफी जादा बीच में आया थी कि अक्सिजन लेवल बढ़ा जेता है कुछ एक मैडिसिंस हैं जो की बहुत एफेक्टिव हैं अगर पॉजिटिव केसे में दी जाएं लेकिन एक तैम में दमाईयां नहीं है लेकिन आप यह मानते हैं डॉक्टर साब की होमेपैथी जो है वो धीरे-धीरे करके पुखता इलाज करती है लेकिन होमेपैथिक में जो रिलीफ मिलता है वो तुरंत मिल जाता है लेकिन उसके कुछ नेगेटिव इंपक्ट भी पड़ते हैं लेकिन होमेपैथिक का नेगेटिव इंपक्ट नहीं पड़ता है तो देर में फाइदा होता है क्या कुछ ऐसा है नहीं नहीं देखे इस पे मैं कहना चाहूंगा यह ए तो उसमें लगता है तो जल्दी फाइदा करता है और डॉक्टर साब मैं यह भी जाना चाहूंगा कि अभी तक आपकी रिसर्च या फिर आप क्या समझते हैं इस बारे में कि इम्यूनिटी बूस्ट कर लेना ही कोरोना का हिलाज है सबसे बड़ा देखिए बिल्कुल यह सत्य है और इसको मानना पड़ेगा कि immunity ही हर चीc होती है अगर आपकी immunity weak है तो आपको तमाम korona नहीं नहीं आपको तमाम बीमारियां हो सकती है आपकी immunity अगर strong है आपको korona से कोई डिक्कत नहीं होगी आपको सकता है infection हो भी तो mild fever होके निकल जाए यह सरदी चुछाम खांसी हलका दी गई है अब हम ये मान कर चलें कि हुमियोपैथी अगर इस विदा में आगे हम बढ़ेंगे तो फिर बहुत जादा फाइदा होने वाला इस पूरे देश को क्योंकि का जारा थर्ड वेवाएगी उसके बाद पता नहीं फोर्ट वेव क्योंकि वैक्सिनेशन को लेकर तमाम मतरें की कमिया हैं तो ऐसे में हम होमियोपैथी की तरफ अगर रुक करेंगे जादा से जादा तो फिर हमको आराम मिलेगा और यह जो तीसरी लहर चौती लहर का जो जिक्र हो रहा है उससे हम बच पाएंगे देखे एक अभी रख साब से कुश्चन पूछा आपने की जो हो है लिकुर्ड बें या कैसे है या क्या है कहां पर तो मैं बात कहना चाहूंगा जो हमारे रहते जब जर्मन में तो इनके एक मित्र को जो है बहुत ज्यादा जो है बहुत प्रोपर्टी बहुत कुश्चा उनके पास और उनका एक अकेला लड़का था और वह इस्पार हो ग हो गया तो उनको जो है टस्केंसर हो गया चणिस पर इसलिए हुआ क्योंकि उत्यों जो है इस पर मैं चाहूंगा जब उनको किसी ने यह बताया कि डॉक्टर हैं वह इस चीज का ईलाज करते हैं और उन्होंने जब उनका पूरा जो है रूब्रिक लिया तो उनको यह पता चला कि इनका जो है एक एकलोता लड़का था और इनके पास अथा संपत्ति है इसका यह क्या करेंगे तो उनको कहीं न कहीं उस चीज से जो है उनको टेस्टिस कैंसर होने लगा तो उन्हों का relation मतलब बीटा जो हता है वह था स्परूम से होता है तो इस पर मेटो जेनेसीस का प्रोसेश ज races बें अबनउर्मस होने लगा उनको एन्वाद्यक् साइंस अब ऐसमें प्रोस वह थी कहीं Кजण से जो है और साइंस होती है B बात करें तो हैंस हों भ्तिक को इस तरह करो करते हैं कि अगर किसी विगोड्रमा अभी बोड्य Um यह अज अ Frigtu कैसे इंद्ध परिंद आपको पहले स्टापिंप्र साइन honey debris गया तो मतलब इसz connect कहते हैं इसको root science कहते हैं कि यह उस जगे से जो है आपको जड़ से खतम कर देती है जहांसे यह start होता है जैसे बीमारी आती है वैसे ही बीमारी इसमें खतम कि बिल्कुल डॉक्त आदर्श आपकर बहुत बहुत शुक्रिया जुड़ने के लिए तो क्या कुछ आगे होता है इसकी जो है चर्चा आगे होती रहेगी फिलाल के लिए इस बूलेटिन में इतना ही नमस्कार